तो चलो भाई आज एक कॉम्बाइन सलूशन देखे जाता हूं फॉक्सकॉन के मदरबोट के ओपर तो यह भिंडर लिया हुआ है क्या भाई लेनुवो ने तो इसका बायस में लेनुवो आता है शायद में भी लेनुवो का ब्रेंडट पीसी में था तो लेनुवो मॉड़ां का सेंवो ढू լॉर्ड में ही सें पॉले में तो मैंने जो कॉम्पोनेंट है वे और कर दिया है तो वीडियो में दे देता ё मैं पहले ठीक है तो देखो या यह फॉक्सकॉन का है अ excessive powerful को sneaking व ही बीडियो जब बना रहा हो तो किलिया डिखा देता है तो यह देखो यह है Foxconn यह देखो Foxconn तो इसका model number होगा H61 MXP तो इस common board है बहुत सारा है market में यह board तो इस board में एक खास problem है देखो दोनों debug card लगा के दिखाता हूं जिनके पास जो debug card है वह उसी से समझ जाओ तो यह एक लगाता हूं इसमें TPM port अबलेबल है तो हम TPM port में डालते हैं कोई भी डिवाग काड तो अभी देखो तो दो एक MINUTE उ press myzus करना पड़ेगा आपको इस board का problem देखने के लिए मैं भी उट करता हूं आप भी मोट करो तो थोड़ा सा पॉस कर के दिखाता हूं थोड़ा सा पॉस कर के लगता हूं कितना मिनिट में देगा मुझे भी पता नहीं एक मीट मेने पॉस करके रखा अभी बी रिजल्ट आया नहीं जो पॉबलेम मैं शेयर करना चाहरा हूं तो थोड़ा सा और भी बास कर देता हूं यह देखो चालू हो गया तो यह चालू हो गया देखो बोड़ अभी ऐसे ही कोट पे जिरो जिरो कोट पे चल रहा है और यह ड कर दिया और मैं टिकर देता हूं यह लोटी कर लिया यह देखो कोट बेकेशन हो रहा है और डिस्पल यहां पर आएगा तो अभी थोड़ा जल्दी होगा एक सेगन तो देखते डिस्पल आता है कि नहीं क्या कोड है अच्छा एप फोर कोड है ठीक है देख सकतो इसली एप बॉस बॉस किया दाइ मिनीट बास से यह पॉब्लेम चालू हो गया तो फिर से आप कर देता हूं और यह दो बारा डिस्पले कभी-कभार आ रहा है कभी-कभार आपको ऐसा इंटरफेस होगा अगर ऐसी टाइप का पॉब्लेम हो देखो पॉब्लेम में क्लियरली दिखा र देखना है कि भाई पॉब्लेम क्या है मैं बहुत कोशिश कर रहा हूं तो अभी देखो यह कोडी नहीं ले रहा है तो यह डिबाग काड में कोई कोडी नहीं ले रहा है और दोनों में कोडी नहीं ले रहा है इसमें भी ले नहीं जाहा है और इसमें तो एक पोडी है पहले तो देखो भई इस बोड में दो पॉब्लिम का सलुशन में देखे जा रहा हूं और डेफिनिटली आप अगर ऐसे बोड हाथ लगे हो आपका गला स्थिश्च्टी वहन मैं धुब्लिम ने ध उट यहां पर कुछ क्या अटक जाता है तो ऐसा problem हुआ तो आपको देखना है इस बोड में दो तरह का problem आता है पहले तुम्हें बता दू अगर यह वाला डिवाग कार्ड है तो आप डाले हो यहां पर तो एफफ कोड ही आएगा डिस्पले नहीं आएगा और यहां पर रिसेट अगर हाई है एक सेकिन यहां पर अग अगर एफफ कोड के साथ यहां पर हाई रिसेट है यहां पर एफफ कोड के साथ अगर हाई रिसेट है तो वह जो पॉब्लम है यह चोटा सा पॉब्लम एक सलूशन है वह सॉल्व हो जाएगा तो देखो अगर हाई रिसेट है बोड में तो पास से देख लो अगर हाई रिसेट है तो यहाँ पर एक मॉस्पेट है फास्ट में एक दम सीमोस सेल के बाद एक दो तीन चार यह सीरिस में 4 कंपोनेट लगा हुआ है उनमें से यह फास्ट वाला कंपोनेट के 72 है तो इस बोर्ड में क्या है देख लेता हूं एक बार छटक से तो इस बोड में 702 है तो यह 702 को आप सिंपली रिमूब कर दो यह 702 को और भी पास से देखलो के अगर हाई रिसेट के साथ एफएफ है और डिस्पले नहीं है तो इस कंपोनेंट को इसली रिमूब खर दो नौड़ में आपका पॉबलम सोल्व जाएगा और इस बोड में जो पॉबलम है वो बोक्यों यह कंपोनेंट से नहीं हो रहा है तो मैं दिखाता हूँ कहां से हो हो तो फिर से डालते हैं एलबीजी पौर्ट में डिवार कटाई तो देखते थोड़ा सा ठंडा हुआ तो फिर से कोड जनराइड होगा का और उपर घर देता हूं ऐसे रखता हूं तो फिर से मैं पाउर देता हूं नहीं, अब भी कोई code generated नहीं है, पर पहले देखो display था code generated हो रहा था, variation हो रहा था code, पर display था, पर अब display नहीं है, क्यूँ नहीं है, ऐसे अगर case आए, यह debug card है, तो मानलो आप बहुत अच्छा, मतलब universal series का कोई भी debug card हो तो बहुत अच्छा, तो अब देखा debug card क्यू जरूरी है, मैं क्यूँ बताता हूँ, debug card ले लो, तो इस छोटा मोड़ा काम के लिए debug card बहुत हिल्प कर देता है, तो यही चाहिए, यही आपका, मतलब बहुत हिल्प करेगा, काम में, और जो लोग experience है, बहुत बिना debug card में काम करते हैं, उसके बाद अलग है, पर मेरा उतना experience नही है, पास आजाओ, और भी, और यह display नहीं देगा, यह देखो, यह अब भी observe कर लेगा, देखो, यह जितना मैंने डाला है, थोड़ा से time दो observe कर लेगा, तो यह देखो, बीच में, center में देखो, observe करना चालू कर दिया, यह total खा जाएगा, बहुत ज्यादा hit नहीं हो रहा है, पर hit हो रहा है, तो अभी थोड़ा से time दो, देखो, बीच में से शुरू हो गया, मतलब, यह जो center है, यहां से शुरू हो गया, तो देखो, आभी चालू हो जाएगा, यह देखो, खा लेगा, यह, बोर्ड चल रहा है, ठीक है, यह देखो, बोर्ड चल रहा है, तो यहाँ बधर जो है यह कराब में तो दूसरा एक मोड सेम केस है तो यह बहुत ज्यादा बहुत ज्राइफ ल्यादा हीट तुमसिया दsk 몇 assembled कर लिया तो यह जो आयो है बहुत हीट का आयो है nct5862 d nct5862 d इसका मॉडल नंबर है आपको इस फ्यार सेल में मिल जाएगा 300 इसका प्राइज है और शीपिंग 100 एक पीस लोगे तो पर वन पीस में 400 रुपीस पर वन पीस शीपिंग दे के आपको लगेगा तो यह आयो फटक से और करके चेंज कर दो आपका यह जो पावलेम है यह fix हो जाएगा तो अभी मेरे पास यह नहीं है मैंने पांच पीच और किया है फाइब पीस तो मेरे पास और भी एक सेम बोड है दिखा भी देता हूं यह देखो यह भी एक सेम बोड है सेम प्रिविशन के साथ एस इस ट्यूवान एम एक स्पी तो इसका भी यह आज आजू आजू में कुछ कंपोनेंट है कापसिटर शॉट हो सकता है पर मैंने सारा चेक करके देख लिया है इस बोड में ऐसा कोई नहीं है बस आयो होई ही फल्टी है तो यही बस बोलना था छोटा सा वीडियो बना दिया कितना टाइम लगा नौ मिनिट दस मीट मे यह सॉल्व हो जाएगा और और एक पॉब्लम से होता है मैंने बताया था यहां पर उस टाइब के केस में आपका आयो हिट नहीं होगा दोनों आयो में से कई भी आयो हिट नहीं होगा पर एफफ कोड आएगा और हाई रिसेट रहेगा इस डिबग कार्ड अगर आपके पास इस डिबा कड में फास्ट वाल एंडी जलेगा है रिसेट होगा तो आप डिफिनेटली यह जो 702 एंचनल मॉस्पेट है यह वाला एक सेंड लाइट का कंबिनेशन बढ़ा देता हूं तोन से यह है 702 यह फास्ट वाला एक दम यह यहां पर एक ओपम लगा हुआ है इसका पर देखना पड़ेगा ऐलम 358 होगा में एक सेंड देख के बता देता हूं हाँ हाँ यह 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 कुछ आगे कुछ ए है ओ यह कंवर्टर है और इसमें क्या है थोड़ा सा समझ जाओ तो आप डिफिनेटली इजीली सॉल्ब कर पाओगे तो मैं थोड़ा सा समझा देता ह हूं तो देखो अगर हाई रिसेट आया आपके बोर्ड में और डिस्पले आने रहा है और यह दोनों आयो में से कई भी आयो हिट नहीं हो रहा है मतलब नॉर्माल है फिर भी आपका बोर्ड में डिस्पले नहीं है तो यह जो एलम 358 है इसका एक नंबर पीन पर आपको 3.3 बोल्ड मिलेगा तो नोट देखके अभी सब कर लेना कहां पर एक नंबर पीन है यहां पर मैं दिखाने ही पा रहा हूं किलियर से एक सेगंड यह फैन को हटा देता तो अच्छा होता है फिर भी कोशिश करता हूं तो यह देखो एक नंबर पीन इधर है ठीक है इधर तो ए पशीषी और एक नंबर पीन नहीं चेक करना आपको बस चेक करना है पांच और छैंण अबर पीन जो की इधर मिलेगा यह वाला पिन पांच और छए इस दोनों में करीब करीब 0.62 से लेकर 85 तक वोल्ड रहेगा 5 नंबर पिन पे और एक दो तिंचर पांच और छह नमबर पिन पर मतनब नमबर 6 में रहेगा 0.60 से लेके 0.80 तक यह दो भोल्टेज अगर मिसिंग हो जाता इस IC का तो आप डेफिनेटली समझ जाओ यहाँ पर जो कॉंपोनेंट है यह खराब है जो मॉस्पेट है इसको आप रिमूब कर दो तो इसका जो भोल्टेज है वो 5 अच्छे में जो भोल्टेज आपको मिलना चाहिए 0.60 से लेके 85 तक पांच नमबर पे अच्छे नमबर पे 0.50 से लेके 60 से लेके 80 तक बो भोल्टेज अगर कॉंस्टन हो गया तो समझो आपका बोड रेडी हो जाएगा तो यही है लॉजिक त इस बोड में तो फिलाल आयो खराब है तो जब आयो आयेगा तो पाट्टू में देखते हैं अगर टाइम बिला तो एक वीडियो दे देंगे और नहीं भी आया तो आप 100% समझ के चलो कि भाई आयो हमारा फल्टी है हीट हो रहा है मतलब आयो ही खराब है इसका जो सायो है वह खराब है तो आप 20 इसका को चेंज कर दो और आपका जो बोट का पॉल्लम है वह फिक्स हो जाएगा तो वीडियो इतना ही है अगर कुछ समझ नहीं आया है तो भाई टेलीगराम कर लेना और जो काम करते हो वह मैं उमीद रखता हूं कि समझ चुके हो मैं जो समझना चा